व्यंजक के पद टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन इस वीडियो में हम सीखेंगे व्यंजक के पद यानी टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन क्या होते हैं, चर और अचर पद यानी वेरिएबल कांस्टेंट क्या होते हैं, गुणनखंड यानी फैक्टर क्या होते हैं। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने जाना कि एक ऐसा व्यंजक यानी एक्सप्रेशन जिसमें चर यानी वेरिएबल, संख्या यानी नंबर और विभिन्न संक्रियाओं के चिन्हों का प्रयोग होता है, बीजीय व्यंजक यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहलाता है। अब आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। फरीदा कक्षा सात की विद्यार्थी है। उसे अपने विज्ञान के प्रोजेक्ट के लिए अपने शहर का पूरे सप्ताह का तापमान नोट करना है। उसने निम्न सारणी तैयार की। सोमवार 20 डिग्री सेल्सियस, मंगलवार 22 डिग्री सेल्सियस, बुधवार 24 डिग्री सेल्सियस, गुरुवार 25 डिग्री सेल्सियस, शुक्रवार 23 डिग्री सेल्सियस, शनिवार 20 डिग्री सेल्सियस। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं उसने रविवार का औसतन कितना तापमान नोट किया होगा? मान लीजिए उसके शहर का औसतन तापमान 20 डिग्री सेल्सियस है। अगर आप इस पूरी सारणी को ध्यान से देखें तो यहाँ औसतन तापमान लगातार बदल रहा है। सोमवार को 20 डिग्री सेल्सियस, मंगलवार को 20 डिग्री सेल्सियस जमा 2 डिग्री सेल्सियस बराबर 22 डिग्री सेल्सियस, बुधवार को 20 डिग्री सेल्सियस जमा 4 डिग्री सेल्सियस बराबर 24 डिग्री सेल्सियस। जैसा कि हमने देखा, यहाँ का तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से कुछ ज्यादा भी हो सकता है। तो इस परिस्थिति में हम किसी एक संख्या को व्यक्त नहीं कर सकते। अतः हम संख्या के स्थान पर अंग्रेजी अक्षरों का उपयोग कर सकते हैं, जैसे A, B, C, V, X आदि। इन अक्षरों को हम चर यानी वेरिएबल्स कहते हैं। इनका मान स्थिर नहीं होता है, अर्थात इनका मान बदलता है।
जैसे हम रविवार के तापमान को 20 डिग्री सेल्सियस जमा x से दर्शाएँ, तो यह विभिन्न मान ले सकता है, जैसे एक, दो, तीन, चार आदि। तो रविवार का तापमान 21 degree Celsius, 22 degree Celsius, 23 degree Celsius आदि कुछ भी हो सकता है। किंतु यहाँ 20 डिग्री सेल्सियस का मान निश्चित है, ये बदलता नहीं है। अतः इसे हम अचर यानी कांस्टेंट कहते हैं। अब तक हमने पढ़ा कि व्यंजक किस प्रकार बनाए जाते हैं। अब हम जानेंगे कि व्यंजक के पद और उनके गुणनखंड यानी फैक्टर्स क्या होते हैं। पाँच एक्स जमा आठ, अगर हम इस व्यंजक को देखें तो ये हमें पाँच एक्स में आठ जोड़ने पर प्राप्त हुआ है। अर्थात व्यंजक बनाने के लिए पदों को जोड़ा या घटाया जाता है। आइए इसे हम एक उदाहरण की मदद से समझते हैं। यदि दाल का मूल्य चावल के मूल्य से दस रुपए कम है और चावल का मूल्य x है, तो दाल का मूल्य क्या होगा? किसी कथन को व्यंजकों में व्यक्त करने के लिए हमें दी जानकारी समझना बहुत जरूरी होता है। समझने का एक तरीका है कि दी जानकारी का आसान भाषा में अनुवाद करें। जैसे चावल के मूल्य से दाल दस रुपए कम है, यहाँ चावल का मूल्य x है। इस प्रकार x में से 10 घटाने पर दाल का मूल्य x घटा 10 प्राप्त होगा। इस व्यंजक में दो पद हैं, जिसमें पहला पद x और दूसरा पद घटा 10 है। इस प्रकार व्यंजक यानी एक्सप्रेशंस के पद होते हैं जो जोड़े या घटाए जाते हैं। ये पद व्यंजक के पद यानी टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन कहलाते हैं। किसी चर या संख्या के गुणनफल में संख्या गुणांक यानी कोएफिशिएंट कहलाती है। जैसे 10a में 10 a का गुणांक है। आज हमने देखा व्यंजक के पद यानी टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन क्या होते हैं, चर और अचर पद यानी वेरिएबल कांस्टेंट क्या होते हैं, गुणनखंड यानी फैक्टर क्या होते हैं। आशा करते हैं इससे आप व्यंजकों के पदों से परिचित हो चुके हैं। अगले वीडियो में हम कुछ उदाहरणों से इसे और अच्छे से जानेंगे। धन्यवाद।